अस्सलाम आज मैं आपके साथ gawar phalli gosht की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। अगर आपने मेरा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो इसके लिए हमें चाहिए गवार की फली। यहाँ मैंने गवार की फली को अच्छे से वॉश कर लिया है, देखिए, और मेथी की भाजी लिया है, इसको भी अच्छे से वॉश कर लें। गोश्त लेंगे, गोश्त को भी अच्छे से वॉश कर लेंगे और यहाँ मैंने अनियन को भी अच्छे से कट कर लिया है, देखिए। वन मीडियम साइज़ अनियन लें और इसे भी कट कर लें। गैस की फ्लेम को ऑन कर लेंगे, प्रेशर कुकर को गर्म कर लेंगे, ऑयल हीट कर लेंगे टू टेबल स्पून ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। अब हम इसमें अनियन ऐड कर देंगे, इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम को हाई कर दें और अनियन को अच्छे से लाइट ब्राउन फ्राई करना है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और दो से तीन हरी मिर्च ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज का कलर चेंज होने लगा है। अब हम इसमें गोश्त ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने गोश्त को अच्छे से वॉश कर लिया था। अब हम गोश्त ऐड कर देंगे। प्याज अच्छे से फ्राई हो चुकी है, देखिए। गोश्त को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए भूनेंगे दो से तीन मिनट के लिए ताकि गोश्त का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए जब तक हमें इसे भूनना है। गैस की फ्लेम को लो कर दें। अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे। गोश्त अच्छे से भून चुका है। हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे half teaspoon, red chilli powder two teaspoon add करेंगे, सॉल्ट वन टीस्पून ऐड कर दें। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो उस हिसाब से ऐड करें रेड चिली पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, भून लेंगे दो से चार मिनट के लिए। ये देखिए गोश्त अच्छे से मिक्स हो चुका है, मसाले भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। गोश्त अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और लीड लगा देंगे। हाई फ्लेम पे एक से दो वेजल आने देंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे तीन से चार। ये देखिए गोश्त अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है, टेंडर हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें gawar ki phali ऐड कर देंगे। इसे थोड़ा सा पकने देंगे हाई फ्लेम पे और वॉश की हुई gawar ki phali ऐड कर देंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी। अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। यहाँ मैंने gawar ki phali ली है, वॉश की हुई ऐड कर दें और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और कवर करके दस से पंद्रह मिनट के लिए पकाएंगे ताकि फली अच्छे से गल जाए। दस मिनट मैंने अच्छे से पका लिया है। देखिए फली अच्छे से गल चुकी है। अब हम इसका एक्सेस वाटर ड्राई कर लेंगे और मेथी की भाजी ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने मेथी की भाजी वॉश की भी ऐड की है। हाई फ्लेम पे हमें इसे भी अच्छे से पकाएंगे।
ये देखिए मेथी की भाजी अच्छे से मिक्स हो चुकी है, पक चुकी है। अब हम इसका एक्सेस वाटर ट्राई कर लेंगे और फिर सर्व कर लेंगे। लीजिए बनकर तैयार है मज़ेदार सी gawar ki phalli gosht। बहुत ही टेस्टी बनती है। आप इसको रोटी या पराठे के साथ सर्व करें या फिर ज्वार की रोटी के साथ सर्व करें, बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।